नमस्कार दोस्तों, करंट अफेयर एक्सप्रेस में आप सबका स्वागत है। कोरोना से संबंधित हर्ड इम्यूनिटी कॉन्सेप्ट को आज के लेक्चर सीरीज में डिस्कस करेंगे। हर्ड इम्यूनिटी क्या होती है, ये कोरोना वायरस के संक्रमण को कैसे रोक सकती है, कितनी प्रतिशत हर्ड इम्यूनिटी होनी चाहिए, लॉकडाउन से इसका क्या संबंध है। तो चलिए लेक्चर सीरीज की शुरुआत करते हैं। हर्ड इम्यूनिटी कॉन्सेप्ट को समझने से पहले हमें कोरोना वायरस से संबंधित या संक्रामक बीमारियों से संबंधित दो तीन कॉन्सेप्ट को समझना ज़रूरी है। सबसे पहला कॉन्सेप्ट क्या है? मूल प्रजनन अनुपात। कौन सा कॉन्सेप्ट है? मूल प्रजनन अनुपात या basic reproductive ratio R naught. मूल प्रजनन अनुपात या बेसिक रिप्रोडक्टिव रेशियो। मूल प्रजनन अनुपात क्या होता है कि किसी भी संक्रामक रोग कारक से संबंधित वह अनुपात, किसी भी संक्रामक रोग कारक से संबंधित वह अनुपात जिसके माध्यम से हम ये बता सकते हैं कि एक संक्रमित व्यक्ति कितने सामान्य व्यक्तियों को उस रोग से संक्रमित करेगा, कि एक संक्रमित व्यक्ति कितने सामान्य व्यक्तियों को उस रोग से संक्रमित करेगा, यह उस रोग कारक का basic reproductive ratio B R R या मूल प्रजनन अनुपात कहलाता है। किसी रोग कारक का बी आर आर जितना ज़्यादा होगा या are note जितना ज़्यादा होगा वो उतना ही अधिक क्या होगा, संक्रामक होगा। ये are note basically एक मैथमेटिक कैलकुलेशन है जो तीन संख्याओं का उत्पाद माना जाता है। ये तीन संख्याएं कौन-कौन सी हैं, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. पहली चीज़ तो इसमें कंसिडर की जाती है कि जो संक्रमित व्यक्ति है उस संक्रमित व्यक्ति में उन दिनों की संख्या जिसमें वो दूसरे सामान्य व्यक्तियों को संक्रमित कर सकता है। यानी कोरोना वायरस के पर्सपेक्टिव में देखें तो कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्ति में वे दिनों की संख्या या उन दिनों की संख्या जिनमें कोई कोरोना वायरस संक्रमित व्यक्ति किसी सामान्य व्यक्ति को संक्रमित कर सकता है। दूसरी चीज़ इसमें कंसिडर की जाती है कि संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने वाले व्यक्तियों की संख्या, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान रखना कि संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने वाले सामान्य व्यक्तियों की संख्या। और तीसरी इम्पोर्टेंट पॉइंट इसमें कंसिडर किया जाता है कि संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आने वाले सामान्य व्यक्तियों के संक्रमित होने की संभावना, सामान्य व्यक्तियों के संक्रमित होने की संभावना। कोरोना वायरस के लिए are note का मान दो से तीन के बीच होने का अनुमान है। अभी पूरी तरीके से इसके डाटा ऑथेंटिकेट नहीं किए गए हैं डब्ल्यू एच ओ के द्वारा। खसरे के लिए अगर बात करें तो are note का मान बारह से अठारह और इन्फ्लुएंजा के लिए are note का मान एक से चार होता है, कि एक से चार होता है। अब इस सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि Are note के मान हमने बताया कि are note का मान जितना ज़्यादा होगा उस बीमारी का संक्रमण भी उतना ही क्या होगा, ज़्यादा होगा। तो इसलिए हम are note के मान को क्या करना चाहिए, कम करना चाहिए। अब are note के मान को कम करने के लिए हम तीन तरीके अपना सकते हैं, क्योंकि हमने पहले बता दिया कि are note कितनी संख्याओं का उत्पाद है, तीन संख्याओं का उत्पाद है। पहली संख्या तो क्या है, पहली संख्या हमने बताया था कि किसी भी संक्रमित व्यक्ति यानी कि कोरोना वायरस से संक्रमित व्यक्ति में उन दिनों की संख्या जिन के दौरान वह अन्य व्यक्तियों को संक्रमित कर सकता है। तो इसमें तो हम कुछ भी नहीं कर सकते, यानी कि सरकार इसके अंदर कोई भी मेजर्स नहीं ले सकती, उन दिनों को नहीं घटा सकती, नहीं बढ़ा सकती, क्योंकि अभी इसकी कोई मेडिसिन या फिर कोई वैक्सीनेशन अभी तैयार नहीं हुआ। दूसरा पॉइंट हमने इसमें देखा था कि संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए सामान्य व्यक्तियों की संख्या, संक्रमित व्यक्तियों के संपर्क में आए सामान्य व्यक्तियों की संख्या, इसको सरकार कम कर सकती है। इसको यदि सरकार ही क्या, इसको हम भी कम कर सकते हैं, मिलकर कम कर सकते हैं। तो इसको यदि कम कर दें तो are note का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और are note का मान कम हो जाएगा तो उस बीमारी का संक्रमण दर भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तीसरा पॉइंट हमने देखा था कि संक्रमित व्यक्ति के संपर्क में आए सामान्य व्यक्तियों के संक्रमित होने की संभावना। तो अब ये इस पर सरकार का भी कोई राय ज़्यादा कंट्रोल सरकार कुछ नहीं कर सकती, क्योंकि हर व्यक्ति की शारीरिक दशाएँ अलग-अलग होती हैं। तो इसीलिए लॉकडाउन का डिसीज़न लिया है गया है, जिससे कि are note का मान क्या किया जा सके, कम किया जा सके और कोरोना वायरस के संक्रमण को रोका जा सके, तेज़ी से बढ़ते हुए संक्रमण को क्या किया जा सके, स्लो किया जा सके, धीमा किया जा सके। ठीक है, अब इसके अंदर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है। क्या पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि are note का मान दो से या तीन है, दो या तीन, ठीक है, यानी कि एक व्यक्ति कितने को संक्रमित कर सकता है, दो को संक्रमित कर सकता है। तो इसके लिए हमें हर दूसरे व्यक्ति से दूरी बना करके चलनी होगी, चाहे वो संकर कोरोना वायरस के लक्षण उसमें लग दिखाई दे रहे हो या नहीं दिखाई दे रहे हो। पूरे तरीके से यदि हम इफेक्टिवली इसको इम्प्लीमेंट करें तो इस कॉन्सेप्ट को हमें हर दूसरे व्यक्ति से दूरी बना करके रखनी चाहिए, क्योंकि कुछ ऐसे केसेज भी आए जिनमें कोरोना वायरस के लक्षण लक, सॉरी लक्षण पैदा ही नहीं हुए, यानी कि वो पेशेंट पूरी तरीके से क्या थे, एसिम्टोमेटिक थे। तो ये थोड़ा सा हालाँकि डिफ़िकल्ट है, but try to maintain it कि हर दूसरे व्यक्ति से दूरी बना करके रखनी चाहिए। ठीक है, तो इसलिए हमें एक पॉइंट पता लग गया कि जिस तरह से are note कोरोना वायरस के प्रसार को प्रभावित करता है, उसी तरह से हमारा व्यवहार भी are note को प्रभावित करता है।
क्योंकि यदि हम व्यवहार में शामिल कर ले कि हमें हर दूसरे व्यक्ति से थोड़ी दूरी बनाकर रखनी है तो are note का मान क्या हो जाएगा, कम। Are note का मान कम हो जाएगा तो उसके संक्रमण की दर, कोरोना वायरस के संक्रमण की दर भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। अब बात करते हैं हम हर्ड इम्यूनिटी। हर्ड इम्यूनिटी क्या होती है? किसी समाज या समूह के कुछ प्रतिशत लोगों में रोग प्रतिरोधक क्षमता के विकास के माध्यम से के माध्यम से उस संक्रामक रोग के प्रसार को रोकना। सिंपल लेमैन लैंग्वेज में बात करें तो किसी समाज के अंदर या किसी देश के अंदर कुछ प्रतिशत लोगों में किसी रोग, संक्रामक रोग के प्रति रोग प्रतिरोधक क्षमता के विकास के द्वारा उस संक्रामक रोग के प्रसार को रोकना ही क्या है, हर्ड इम्यूनिटी कहलाती है। यानी कि अगर कोरोना वायरस के पर्सपेक्टिव में बात करें तो कोरोना वायरस के प्रसार को कैसे रोकें कि भाई कुछ प्रतिशत लोगों में कोरोना वायरस से संबंधित क्या जाए, इम्यूनिटी आ जाए, प्रतिरोधक क्षमता आ जाए। ठीक है, अब ये प्रतिरोधक क्षमता का कॉन्सेप्ट वैसे तो हम प्रीवियस लेक्चर में हम डिस्कस कर चुके हैं। ब्लड प्लाज्मा थेरेपी हमने डिस्कस की थी, उसमें हमने बताया था कि जब कोरोना वायरस का संक्रमण हमारे शरीर में होता है तो कोरोना वायरस से बचाव के लिए हमारे शरीर में दो एंटीबॉडी बनती हैं, आईजीजी और आईजीएम। ये एंटीबॉडी मैंने बताया था कि ये बी लिम्फोसाइट से बनती है। कौन सी लिम्फोसाइट से बनती हैं? B lymphocyte. साथ ही मैंने ये भी बताया था कि हमारे शरीर के अंदर जो लिम्फोसाइट होती हैं वो दो तरह की होती हैं, बी लिम्फोसाइट और टी लिम्फोसाइट। तो बी लिम्फोसाइट तो बनाती है एंटीबॉडी और टी लिम्फोसाइट अन्य कार्य करती है। अन्य कार्य में जैसे कि उस रोग कारक की मेमोरी शरीर के अंदर फीड करके रखना, स्टोर करके रखना, जिससे कि दोबारा यदि उस रोग कारक का संक्रमण हमारी बॉडी के अंदर होता है तो वो टी मेमोरी सेल एक्टिव हो जाती हैं और पूरे इम्यून सिस्टम को एक्टिव करती हैं। इसके अलावा इसके अंदर टी हेल्पर सेल भी होती है जो सहायता करती है इम्यून में, इसके अलावा इम्यून पावर में। इसके अलावा टी किलर सेल भी होती हैं जो रोग कारक को मारने का कार्य करती हैं। तो इस तरीके से यदि कुछ लोगों में ब्लड प्लाज्मा थेरेपी में बताया था कि कोरोना वायरस का संक्रमण हो जाता है तो उसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो जाती है। अब यदि कुछ प्रतिशत, यानी कि एक लिमिट क्राइटेरिया की ये भी कैलकुलेशन से पता किया जाता है कि कुछ प्रतिशत मतलब कितने प्रतिशत होने चाहिए। कुछ प्रतिशत के मतलब ये नहीं कि एक दो प्रतिशत लोगों में यदि कोरोना वायरस का संक्रमण हुआ और उनमें रोग प्रतिरोधक क्षमता आ गई तो इसका मतलब पूरी कम्युनिटी के अंदर हर्ड इम्यूनिटी आ गई और कोरोना वायरस का प्रसार क्या होगा, नहीं होगा। नहीं, इसके लिए भी कैलकुलेशन की जाती है और फिर डाटा निर्धारित किए जाते हैं। जैसे कि कोरोना वायरस के लिए प्रतिशत कितना बताया है, साठ प्रतिशत। इसको बोलते हैं हर्ड इम्यूनिटी थ्रेशोल्ड। क्या बोलते हैं? हर्ड इम्यूनिटी थ्रेशोल्ड। तो कोरोना वायरस के लिए हर्ड इम्यूनिटी थ्रेशोल्ड कितना है, साठ प्रतिशत, जो बहुत ज़्यादा है।
ठीक है, अब हमारे मन में कुछ सवाल पैदा होंगे, उनके जवाब देंगे। सबसे पहला सवाल तो ये होगा कि भाई हर्ड इम्यूनिटी और वैक्सीन में क्या संबंध है। तो हर्ड इम्यूनिटी और वैक्सीन में सीधा डायरेक्ट संबंध है कि यदि मान लो किसी रोग कारक का वैक्सीन दे दे, जैसे कि पोलियो का वैक्सीन हमारे बॉडी या बच्चों को लगा दिया जाता है, तो पोलियो का वैक्सीन में पोलियो का वायरस निष्क्रिय या मृत वायरस बॉडी के अंदर इंजेक्ट करते हैं, जिससे मैंने बताया कि टी लिम्फोसाइट के जो टी मेमोरी सेल है, कौन सी सेल, टी मेमोरी सेल, उनके अंदर क्या डेवलप हो जाती है, उस वायरस की पिक्चर स्टोर हो जाती है, यानी कि उसका जेनेटिक मटेरियल के बारे में सूचना एकत्रित हो जाती हैं। जब दोबारा से पोलियो वायरस शरीर के अंदर घुसता है या संक्रमण करता है तो टी मेमोरी सेल पूरे इम्यून सिस्टम को एक्टिव कर देती हैं और पोलियो का वायरस रोग करने से पहले ही मार दिया जाता है। ठीक है, तो एक तो वैक्सीनेशन के माध्यम से हर्ड इम्यूनिटी को बढ़ाया जाता है, बढ़ाया जा सकता है और किसी भी समुदाय के अंदर रोग के प्रसार को कम्प्लीटली रोका जा सकता है। लेकिन कोरोना वायरस के लिए कोई भी टीका भी उपलब्ध नहीं है। ठीक है, तो इसलिए वैक्सीनेशन के द्वारा तो कोरोना वायरस में हर्ड इम्यूनिटी को नहीं बढ़ाया जा सकता है। अब अगला कॉन्सेप्ट इसमें आता है कि श्रृंखला अंतराल। श्रृंखला अंतराल या टाइम सीरीज इंटरवल क्या होता है कि दो संक्रमित व्यक्तियों में वायरस संक्रमण के लक्षण को प्रकट होने के समय अंतराल, यानी कि एक व्यक्ति है ए और एक व्यक्ति है बी, दोनों में कोरोना वायरस का संक्रमण हुआ। इस व्यक्ति के अंदर मान लो पाँच दिन में और इस व्यक्ति के अंदर सात दिन में लक्षण प्रकट हुए, तो इनके बीच का जो गैप पीरियड है उसको क्या बोलते हैं, सीरीज इंटरवल। क्या बोलते हैं, सीरीज इंटरवल। अब ये अंतराल जितना कम होगा, यानी कि ये अंतराल जितना कम होगा, एक दिन हुआ तो और मान लो कुछ घंटे हुए, तो उतना ही ज़्यादा उस वायरस या उस रोग के फैलने की संभावना क्या होगी, ज़्यादा होगी। अब श्रृंखला अंतराल और हर्ड इम्यूनिटी में क्या संबंध है, तो जैसे कोरोना वायरस के लिए श्रृंखला श्रृंखला अंतराल होती है पाँच से सात दिन और इन्फ्लुएंजा के लिए श्रृंखला होती है एक से तीन, एक पॉइंट तीन दिन। तो अब अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया कि श्रृंखला अंतराल यदि कम होता है, क्या होता है, कम होता है, श्रृंखला अंतराल यदि कम होता है तो उस रोग का प्रसार क्या होता है, तेजी से होता है, और जिसका श्रृंखला अंतराल ज़्यादा होता है उस रोग का प्रसार क्या होता है, धीमा होता है। क्या होता है, धीमा होता है। ठीक है, तो are not भी ज़्यादा, are not कम हो तो प्रसार क्या होगा, धीमा होगा, और श्रृंखला अंतराल क्या होना चाहिए, ज़्यादा, तब प्रसार क्या होगा, धीमा होगा। तो इन्फ्लुएंजा क्या क्या संग जो प्रसार है वो क्या होता है, छः गुना ज़्यादा तेज होता है कोरोना वायरस की तुलना में। एक पॉइंट तीन और इधर पाँच दिन ले रहे हैं तो इसको अगर डिवाइड करोगे तो छः दिन आएंगे, छः गुना आएगा। ठीक है, तो अब इसके फ़ायदे भी और नुकसान भी। यदि किसी रोग का प्रसार तेज़ी से हो रहा है तो उसका फ़ायदा ये है कि भाई उससे हर्ड इम्यूनिटी, यानी कि हमने बताया कुछ प्रतिशत लोगों में संक्रमण हो जाता है और उसमें रोग प्रतिरोधक क्षमता आ जाती है, तो फिर हर्ड इम्यूनिटी डेवलप हो जाती है और उस समुदाय के अंदर उस रोग का प्रसार लगभग सा रुक जाता है। तो हर्ड इम्यूनिटी क्या आएगी, जल्दी, यदि कोई रोग बहुत जल्दी फैल रहा है जैसे इन्फ्लुएंजा। लेकिन इसका नेगेटिव इम्पैक्ट भी है। यदि मान लो कोई रोग बहुत तेज़ी से फैल रहा है, अब बहुत तेज़ी से फैल रहा है तो ज़रूरी तो नहीं है कि उस समुदाय के सभी लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत स्ट्रांग हो जिससे वो रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित कर सकें। यदि बहुत तेज़ी से फैल रहा है तो उस देश या उस समुदाय की जो सरकार है उसके पास समय भी कम रहेगा और हॉस्पिटल जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, हॉस्पिटल इंफ्रास्ट्रक्चर वो भी चरमरा जाएगा और बहुत सारे लोग क्या हो जाएंगे, मर जाएंगे, जैसे कि स्पेन, इटली वगैरह में यही हुआ, ठीक है। तो इसलिए श्रृंखला अंतराल क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए, चाहे हर्ड इम्यूनिटी थोड़ा स्लोली डेवलप हो जाए, लेकिन अगर श्रृंखला अंतराल बहुत कम हुआ तो बहुत तेज़ी संक्रमण होगा। तो हर्ड इम्यूनिटी कहाँ से डेवलप होगी, जब लोग तेज़ी संक्रमण होकर मर जाएंगे तो फिर कहाँ से हर्ड इम्यूनिटी। हर्ड इम्यूनिटी के लिए ज़रूरी है कि संक्रमित व्यक्ति में रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो जाए और वो जिंदा भी रहे, तभी हर्ड इम्यूनिटी काम कर सकती है। अब इसका लॉकडाउन के अवधि से क्या संबंध है? लॉकडाउन के अवधि से संबंध ये, पहला तो मैंने शुरुआत में बताया था कि भाई are note के मान को हमें क्या करना है, बढ़ाना है। क्या करना है, are note के मान को क्या करना है, हमें बढ़ाना है। तो अब are note के मान को यदि बढ़ाना है तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि लोगों को संक्रमित व्यक्ति से संपर्क में आने से रोकना होगा। तो पहला पर्पज़ तो लॉकडाउन का ही है। दूसरा पर्पज़, अब लॉकडाउन का पहला पर्पज़ ये है, लेकिन इसका काउंटर आर्ग्यूमेंट ये दिया गया है कि भाई यदि लॉकडाउन लंबे समय तक रहेगा और लोग एक दूसरे से सेपरेट रहेंगे तो फिर कुछ प्रतिशत लोगों में जो जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कुछ प्रतिशत लोगों में यदि रोग प्रतिरोधक क्षमता आ जाए तो फिर वो कैसे आएगी। या फिर आपका सवाल ये भी हो सकता है कि सर ये तो ऐसे गलत है, लॉकडाउन तो पूरी तरह से गलत है, सरकार को शुरुआत में ही लॉकडाउन नहीं लगाना चाहिए था, जिससे कि अब तक तो कुछ लोगों के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता आ जाती साठ पर, और उससे क्या होता कि कोरोना का प्रसार रुक जाता। लेकिन इसके दो सबसे बड़े ड्रॉबैक है। पहला चैलेंज तो क्या है कि कोरोना वायरस के लिए जो आंकड़े आए हैं उसके अंदर हर्ड इम्यूनिटी थ्रेशोल्ड कितना होना चाहिए, साठ प्रतिशत, यानी कि उस समुदाय उस देश की साठ प्रतिशत जनसंख्या के अंदर रोग प्रतिरोधक क्षमता विकसित होनी चाहिए, ठीक है। तो this is very challenging task है। साठ करोड़ लोगों के पास सौ करोड़ जनसंख्या, तो हर्ड इम्यूनिटी होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा इम्पोर्टेंट टास्क क्या है कि यदि मान लो लॉकडाउन नहीं होता तो अब तेज़ी से रोग फैलता है, बहुत सारे लोग संक्रमित आते हैं, are note का मान क्या हो जाता है, कम हो जाता है, are note का मान और भी कम होता तो बहुत तेज़ी से संक्रमण फैलता है। अब are note का मान आ, कम होता है तो संक्रमण बहुत तेज़ी से फैलता है, तो इसलिए इसको बढ़ाने के लिए, अब संक्रमण बढ़ाने के लिए सरकार ने ये कदम लिया, क्योंकि अगर मान लो are note का मान बहुत कम होता और संक्रमण बहुत तेज़ी से फैलता तो कुछ देर पहले बताया कि जैसे स्पेन और इटली में हुआ वैसे ही सिचुएशन भारत के अंदर हो जाती, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि लोगों के हर व्यक्ति के अंदर इम्यून पावर स्ट्रॉन्ग है या फिर उसकी शारीरिक दशाएँ सही हैं। और अगर मान लो बहुत सारे लोग एक संक्रमित हो जाते हैं तो फिर हॉस्पिटल की जो दशाएँ हैं वो चरमरा जाती है, यानी जो हमारा हॉस्पिटल इंफ्रास्ट्रक्चर है वो चरमरा जाता है और बहुत सारे लोग मर जाते हैं, जैसे स्पेन, इटली वगैरह इन यूरोपियन कंट्री में हो रहे हैं। और ब्राज़ील में भी शुरू में तो यही कहा था कि हर्ड इम्यूनिटी डेवलप करनी है, यूके ने भी यही कहा था, लेकिन बाद में देखा कि नहीं नहीं, हर्ड इम्यूनिटी अगर जल्दी हम इस दिशा में जाएंगे तो इसके नेगेटिव इम्पैक्ट आ सकते हैं, हॉस्पिटल इंफ्रास्ट्रक्चर चरमरा सकते हैं, तो इसलिए लॉकडाउन की अवधि को बढ़ाया गया है। हालांकि धीरे धीरे इसके अंदर रिलैक्सेशन दिया जाएगा जिससे कि हर्ड इम्यूनिटी क्या हो, विकसित हो सके। तो this is our today lecture series, hope so you like it. कोई भी सजेशन हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thank you, thank you so much. Have a wonderful evening.